होली के मौके पर मीट खरीदने को लेकर कैसे उलज गए लोग दरसल आज होली और शबे बारात दोनों एक ही दिन होने की वज़े से दुकान पर मीट खरीदने वालों की काफी भीड हो गई लेकिन यहाँ एक बात और बताना जरूरी है कि कई हिंदू संगठन मीट मुर्गी अंडा का विरोध करते हैं और इनकी दुकाने भी बंद करवा देते हैं उनको यह वीडियो जरूर देखना चाहिए कि दिल्ली में कैसे होली के मौके पर हिंदू समुदाय के लोग खुद हलाल मीट शौक पर मीट के लिए लाइन में लगे हुए हैं यहां तक कि मीट ना मिलने पर एक दूसरे से यह उलज भी रहे है आपने भी मीट ले लिया क्या कितना कितना लिया पन्ताल तो आज आज मीट खाएंगे मीट खाने कदिरें यहां है होली क्या 5 5 किलो खा जो गया य fund जाहारा है किसी भी तरह से भी मीट खाना प्रटन खाने का दिन जम कर और कोई कहें मत खाओ तो खाना है अरे मना कर रहे हैं लोग मत खाओ खाओ गे और भाई ये दिखाओ आपको तमाम ये लोग हैं सब गैर मुस्लिम भाई है हमारे ये जो आप दुकान देख रहे हैं आहं के हलाल मीड शॉप ये एक मुसलमान की दुकान है और खरीदार जो हैं वो तमाम हिंदू भाई हैं होली मनाएंगे आज क्या नाम है आपका क्या नाम है राजकुमार राजकुमार भाई आपका नंबर नहीं आया क्या नाम है आपका विनीद भाई आप क्यों नहीं ले रहे हैं अच्छा लड़का खड़ा हुआ है क्या नाम है क्या नाम है आपका संजे संजे भाई क्या हुआ नंबर नहीं आया बहुत भीव लगए कितना भीड़े भाई अच्छा यह भारत की तस्वीर है यह दिलवालों के शहर दिल्ली की तस्वीर है यहां से लोगों को भगाया नहीं जाता कि आपको अगर यह देखिए यह देखिए यह क्या हुआ यह मीट की दुकान पर खरीदार हैं सारे यह तस्वीर आपके स्क्रीन पर चाहिए सब को मिलेगा भी सब को और भरपूर है सब को मीट मिलेगा चिकन मिलेगा जिसकी जो 24 है जिसको जो पसंद है वो सब को मिलेगा बस कैसे भी करके नमबर आ जाए यह जल्दी है जल्दी से जल्दी नमबर आ जाए हिजाब को लेकर एक मुसिबत बना दिया मीट क्यों गोश्ट को चिकन को लेकर एक मुसिबत बना दिया कि भाईया क्यों खाते हो क्यों बेचते हो अरे लडो मत अरे लडो मत भाईया अरे लडो मत भाई झाल झाल